दोस्तों, मैं vikram prasad balliawala अमेरिका या यूएसए से बोल रहा हूँ। इस वीडियो में हम ये दिखाए हैं कि जो हम लोग घी, तेल कई किस्म के खाते हैं, उसमें क्या फैट कंटेंट है। देखिए, ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है और मोटा मोटी दो चीज़ देखते हैं फैट में कि saturated फैट जो हो सबसे कम से कम रहे, five percent, ten percent, fifteen percent, लेकिन चालीस पचास परसेंट आदि न रहे। दूसरा ये है क्राइटेरिया कि जो unsaturated फैट है वो अधिक से अधिक परसेंटेज में हो, साठ परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो भी हो, कहने का मतलब है कि वो saturated फैट से ज़्यादा होना चाहिए। और तीसरा ये कि कोलेस्ट्रॉल सबसे कम होना चाहिए। चौथा कि नमक वगैरह नहीं होना चाहिए oil में, यूजली oil में नमक नहीं होता है। तो हम इसमें आपको कई oil दिखाए हैं, butter भी दिखाए हैं। देखिए, butter में और जो इंडिया का ए, मेल्टेड butter वाला घी है नानक का, वो चालीस परसेंट जो है उनका unsaturated फैट है, जो कि काफ़ी हाई है। और butter में भी करीब चालीस परसेंट होता है और नानक घी में भी करीब फोर्टी परसेंट unsaturated फैट है, जो कि ज़्यादा है। और ये सब आदमी को खाने के पहले जब जब नौजवान हो, टीनेजर हो, एडल्ट हो, उसी वक्त से ये सब देखना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। देखिए, इसमें हम आपको मस्टर्ड सीड oil भी दिखाए हैं, लेकिन जो है इसका saturated फैट का कंटेंट नहीं दिया है, मेरे को पता नहीं क्यों ये डाबर ए, जो oil है नहीं दिया है। लेकिन जो ऑलिव oil है उसमें भी कम होता है saturated oil, I think मेरे को याद है करीब दस पंद्रह परसेंट के करीब होता है, और डिपेंडिंग कि किस कंपनी का बनाया हुआ है। तो मैं यही कहूँगा कि आप इसको देखिए, समझने का कोशिश कीजिए कि जब भी आप कोई खाइए तो उसमें जो saturated फैट हो अधिक से अधिक ज़्यादा अगर हो तो उसको अवॉइड करने का कोशिश कीजिएगा। और unsaturated जो फैट है उसमें अधिक से अधिक जो है वो हेल्थ के लिए अच्छा माना जाता है, तो उसको खाइएगा। तो यहाँ हम देखिए दिखाए हैं सोयाबीन का oil, और सोयाबीन के oil में जो saturated फैट है करीब दस परसेंट है देखिए यहाँ पर। तो ये oil जो है सोयाबीन का इस मामले में अच्छा है। तो देखिए कोलेस्ट्रॉल भी ज़ीरो परसेंट है। तो इसमें जब भी आप कोई तेल ख़रीदें तो उसका ज़रूर ही आप पढ़ें कि उसका कंटेंट क्या है और उसी के अनुसार में उसको यूज करें। या जिसको अवॉइड करना हो, हार्ट डिजीज़ वालों को, जिसको डायबिटीज़ है, हाई ब्लड प्रेशर है, जो एल्डरली लोग हैं, उनको ये सब अवॉइड करना चाहिए। तो इसीलिए हम सोचे कि हम आपको एक वीडियो बना करके जैसा हम यहाँ दिखाए हैं, हम आपको दिखा दें कि तेल जो होता है, कई किस्म के तेल होते हैं और उसमें saturated फैट भी जो है काफ़ी ज़्यादा होता है, किसी में किसी में कम होता है। तो जो कम वाला हो उसी का खाने का कोशिश कीजिएगा। देखिए मेरा, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ इस मामले में, लेकिन एज ए ले मैन मैं यही देखता हूँ। देखिए ये butter देखिए जो कि आदमी ऑलमोस्ट डेली खाता है, इसमें जो है saturated फैट करीब 40 परसेंट है और जो कि इस मामले में वो ज़्यादा है। देखिए दिखा रहा है कि saturated फैट 35 परसेंट है, तो ये थोड़ा सा हाई है, लेकिन आ, ये कंपैरेटिव वर्ल्ड है। तो कहने का मतलब है कि जो कम वाला हो उसको आप ख़रीदें, अगर
और ज़्यादा हो तो ना खाएं। यहाँ जो फैट का कंटेंट देख दिए हैं वो देखिए और प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, इनकरेज करें। Thanks, नमस्कार।